तो कोश्चन नमबर 18 वाट इस तो पता होना चाहिए सी यह मतलब कौन कोबार्ड ओके वाट इस तो प्रोवाइड एडियो एक्टिव सोर्स फ्रेंट 10.0 कि इस फाफ लाइब विंग 5.3 तो अगें मैंने आपको मिली क्या होता है बताया नहीं जो हमारा कल का लास्ट कोश्चन जिसमें आमको अक्टिवीटी पूछा गया था दीन बेड़ी ना एक्टिवीटी मतलब डिसिंटिक्शन रेड यह जो डिन बेड़ी टी होता है इस डीक इसको बेकल बहुता है तो बहुता है यूनिट ऑफ एक्टिवीटी ऑफ एक्टिविटी एक्टिवीटी इसको तो यह जो सी आए यह नॉन ऐसा यूनिट है किसका एक्टिविटी का अब वो कनवर्ज कैसे करते बताता हूं मैं आपको तो हमारे पास सबसे पहले हमको दिया गया है तुबाइट 60 लिखा है तो मास नंबर है 60 और उसके बाद जगिए नंबर है 27 विया सब्कुन नंबर बिले ऑगा लैं रिखन लिकन दू कि फिक टीड जिन वाला लिक जू बै कि अधिविटी यह दिए दिन गाई बई टी टी इन चूरी 10 ूअनि धिन डिस तो मिन वह त्री यहां मैं विए प्टों स्टीं आड टीम अटिविट्ट ए एक 3.7 दो देश्ट तो तो एक तो यह आगे आपका 10 देश्टू माइनस टू और यह प्लस टैनल पेन देश्टू एट तो 3.7 देश्टू एट बैक विरल या अगया अक्टिविटी अप अप्ट सैंपल और साथ में आपको हाफ लाइप प्रेड बता दिया 5.3 तो टी हाफ इस 5.3 तो टी हाफ इस 5.3 तो टी हाफ इस 5.3 यूर्स अफोर्स एक यह मतलब यूनों 365 देश्ट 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 एच्टेपोर आर्ट अफोर्स 60 मिनिट और 60 सेकंद यह ताव को पता हिए तुम ना एक काम करो एक साल में कितने सेकंड होते हैं वो निकाल के रख दो क्योंकि जब तुम रेडियो अक्टिविटी के या फिर न्यूक्लियो फिसके कोशन करोगे विए आपको यह मिलने वादा है तो रिमेंबर टाइम बचाने के लिए वाट यूशुट दो इस यह आदि रख लेंदा हूं दबल दिरो तो मैं एक दो पीन चार पाच्छे साथ और नोगे नहीं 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 तो मैं सुलिट चरता हो गया वान पॉइंट सिक्स इंटु टैन देश्टू सेवन पक्का है टेवन एट नाइन क्या बराबर एए पॉइंट एट इस वेरे डिपिकल पॉश्चन मैंने बुला कि यह जो नंबर है अरे तुम यहां पॉइंट लगा रहे हो तो एक दो तीर चार पाच्छे साथ आठ होना चाहिए अप्रॉचिमेट लिए गुट इप्रॉचिमेट बोल रहा हूं कि मैंने बांट इसके आगे के सारे नमबर जीरो कर दिए यह आठीज वाप्रॉचिमेटली इप यह वांट यूए ले नंबर मिल गया तो अपने आप मास मिल जाएगा अब लामडा नहीं पता लेकिन पता है तो वहां से लामना मिल जाएगा तो इस साथ भी सुलूशन तो एन आजाएगा आपका एन वहां से मिल जाएगा आपको वन भाइ लामडा दी एन वाइ बीटी तो वन वाइ लामडा दी न भाइ डी ती तरेक्ट नाथ अधर क्लिए वाइज लामडा 0.693 अपॉन टी हाफ अपॉन गया उपर दी न भाइ डीटी तो यह अभी आप काल्यूलेट कर लो 1.67 इंटो 10 देस्टो एट अपॉन 0.693 इंटो दीन बाइ डीटी कितना था अब इसको तुम कर रहे हो यह तो वन पॉइंट अच्छा एंटो थी कर लेता है इसको इंटो थी गर लेते दी इंटो 3.7 इंटो 3.7 इंटो 3.7 ओक तो 3.7 इंटो 1.67 मतलब 6.184 और दिवाइ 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 0.693 इन आगया इट पॉइंट एट पॉइंट नाइन नाइन टू 3.8 तू एट पॉइंट नाइन तू 3.8 ठीक है इंटो थी इन देन देस्टू कि आगया आपका नंबर नंबर तो अब यहां तक की प्रसेस अपिस समझ लो कुछ नहीं है एक्टिविटी मतलब दिया है क्यों दिया है उसको तुमने बैक्विरल में कनवर्ट कर लिया क्योंकि वह ऐसा है यूनिट है बैक्विरल फिर हमको ठीहाब दिया था वहां से लै अच्छा तुमको याद है कि मैंने कल क्या बताया था अगर किसी एक रेडियो एक्टिव न्यूपलिया का मास नंबर दिया हो मतलब डाइट मच ग्रैम ऑफ सबस्टन्स कंटेंज अविगर नंबर ओफ मॉलिक्यूल यहां पर मास नंबर कितना है सिस्टी इस्टी है ना जर नंबर से किसमें जाना है मास में कलमने उल्टा किया था कि नहीं हमने क्या किया था कर अभी क्या करोगे नंबर तू मास तो अगर शिक्ष्टी ग्रैम आफ पोपाइल में एन आ नंबर आटम से तो वन आटम मतलब कितना ग्रैम सिक्स्टी बाए नहीं वेरी गुड यह वन आटम है तो एन आटम मतलब एन इंटू सिक्स्टी बाए एन ए ग्रैम और यह एन तुमने फाइंट जरके रखा है सब से नुट कर दो इसको तो यह आ जाएगा एट पॉइंट नाइन टू तू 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 इंटू तू अपॉन एंट अविगयर नंबर इस पोइंट रूट तू तो तूटी ठीट तू तो तो देखे वो बी क्या आता है लेट उससी कि यह 8.923 डिवाइड वाइड बए 6.020 हुट टू 3 023 कितना आ गया 1.481 इंटु 16 बागी तो 10 के एड़ेस्मेंट है 60 का भी जिरो अटा दो ना 6 कर लो इंटु 6 कितना गया 8.88 8.88 8.88 अभी ये 10 देस्टु 16 था और ये 117 हो गया और ये उपर जाके हमें तो निस तक स्थ ग्रहम बाइच पोइंट एड एड माइक्रो ग्रैम ऐसा और वना चाहिए अगया था थे नेक्स कोश्टिन अग्ला कोशन अग्ला कोशन इस इस इंप्रेशन रज़ेट अपर संपल इस तो 10 पर आर है एक 20 आर्स है कॉम दे स्टार्ट अच्छा कुश्चन है डिस इंटिकरेशन रेट न तो बीन में डीटी कितना है टैने सु टैन पर आ रहे हैं वन आर में टैने स्टू टैन डिके होने वाले है कब 20 आर फॉम दे स्टार्ट मतलब यह ताइम का पहला इंस्टंट दिया हुआ है कि स्टार्ट से जब सैंपल लाए थे उसके स्टार्ट से 20 गंटे के बाग डिके रेटे तेने सु टैन डिके रेटेशन तो शीच पॉइंट टीन पर आर आफ्टर थर्टी आर्स और होना भी चाही था तो उनको बता है विट टाइम जो पैरेंट नुकलिया और तो टाइम इंस्टे दिया और टीटू पर तुमको डीन में डीटी की वैल्यू दे री कैल्कुलेट इट्स हाफ लाइफ जो भी सैंपल दो से हाफ ले बताओ और शुरू में इनिशल एन नौड एन नौड क्या था यह बताओ तो कोश्चन वेरी इंट्रेस्टिंग और एक करना क्योंकि आते हैं सबसे पहले घीवन पारामेटर में तुमको क्या दिया हुआ है तुमको बोला हुआ है कि एड़ टाइम इंस्टन मतब वें टाइम वस्ट्वेटी आर अट टाइम इंस्टन एक्टिविटी वस और पर आर में है और मैं इसको पर आर में ही रखने वाला हूँ क्यों क्योंकि समझेगा पुरेश हो आएगा तब कैंसल हो जाएगा उसके बाद सेकेंड टाइम इंस्टन पे मतब थर्टी आर पे जो एक्टिविटी था वो कम हो गया एक्टिविटी रहा गया 6.9 इंट्व 10 देश्ट तो 9 पर आर वैलिज वरावर है यस हां 6.3 ओके 6.3 फाइं तो 6.3 क्या फाइं करने के लिए बोला है नमबर वन हाफ लाइफ लाइफ नम और इनिशन नमबर तो आपको दो टाइम इंस्टंट पे दो एक्टिविटीज की वैल्यू दी है आपको दो पारामेटर पूछे है और फिजिक से हर को ऐसा अप्रोच करना पड़ेगा आपको क्या दिया है क्या पूचा रिलेट करो डीन में डीटी का एक ही फर्मिला है ठीक अब दीन माई डीटी एक्वल टू आक्शली माइनस होता हम लिखते नहीं माइनस एक बरवर अब मेरे पास डीन माई डीटी के वैल्यू है पहले इंस्टंट पर भी दूसरे इंस्टंट पर भी है लेकिन दू यू ना वट इस एन एड टाइम टीवन एन एन एड नहीं पता ना नहीं पता तो यह यूज़ने हो सकता डातली यूज़नी कुलता इंडर ओल्रेट देखेंगे आट ूप लियो । कि वाट वह एग तो मैंने वह भूला डायरेटली यूज नहीं होगा इन इक वल टू एडिटी अधिकर डेरिबिटीव लेने के बाद ही आता है और इसी को तो एन लिखते हो अब यह पता है तो अभी क्या करेंगे तो तो तुम्हारे पास ना डी एन और डीटी के दो वैल्य है कि कि दो जडिएड कर दो जो कि दोरने को डिवाइड करने से क्या होगा सैमकल सेम था उनिशाल उन था यह एक एक उरिय ने से से डूरा होगा और टीकि ऐकूस्टेंट भी से 될 नहीं है तो टाइम के इन्स्टंड से हमें नहीं तो जो जो कैंसल कर दो कैंसल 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 एंड इसके बाद यह जो डी एन बाइटी वाल्व कितनी है और यह है इस पॉइंट ट्री इंटू टैंड इस तो नाइन कि यह-2 ऊपर तो प्लास हो जाएगा इसटो माइनस लामडा टी वन प्लस लांब लांडा टी टी यह पता है वे ट्रीटी तो फॉपर गया तो फ्लस निवागे यह बेस से में तो पावर क्या होगा एडिस्ट है तो मैंने डिरेक्ट कर दिया हूँ तो इसमें से यह आ गया 10 by 6.3 equal to e raise to lambda निकल या common so t2 minus t1 so 10 by 6.3 equal to e raise to lambda t2 की value 30 और t1 की value है 20. so this is 10 by 6.3 equal to e raise to 10 lambda okay क्या करेंगे log लेंगे लेकिन 10 by 6.3 पहले कर लो one point something of course 1.5873 तो यह 1.5873 है यह 1.5873 है तो यह जो है ना यह 1.5873 है अब लेडर लॉग नाच्राल लॉग तो नाच्राल लॉग तो नाच्राल लॉग ऑफ 1.5873 इक्वल तो तन लंड लंड नाच्राल लॉग था नाच्राल लॉग आज फ़िए ट्रॉग प्वइबस में तो लो नाच्राल लॉग नाच्ट तो लॉग पर बागे तन तर लॉग तो लॉग तो रिटे, वाधर रिवर टॉगशु तो जो यह तो रॉग पांगे तो तो प्रोड़म तो ना देट यू एब तो तिंग टाइम ताइम और यहां पे आपको बता है डिसिंटिग्रेशन पॉंस्ट्राइट यह वन अपॉन टाइम होता है क्या होता है पन अपॉन ताइम तो यह पर आर तो पर आर में इतना अधिक है और अबने इसको नहीं किया हमको थोड़ी पूछा था कि गूल आप लाइब ताइम ऐखिए सेकेंड में कि मिनिट्स में है आर में तो पिला में हो हाफ-प्रफ टाइंग क्या से निकाल होगे है त्टी डिवागफ्य लैम ना तो जिडिवाइड भाइड देड़ सक्वेड पॉइंग सुद्ध लिडिवाइड बाइड गई रोच तू में कॉंटिटी आधा आधा होता जाएगा अब और क्या पूछा था एंजिरो क्या करेंगे कोई भी दीन में डीटी वन या टू में आप वैलू सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई भी एक ले लो तो दीन में डीटी आपके पास एक्स्प्रेशन है तो दी एंग डीटी वन 1 एक वर टो चलिए लिकेंगे एंजिरो वी रहस्तो थो माइनस लामडा टी वन इंटु लामडा यह वाल्यू कितनी थी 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 एस टू लामडा माइनस लामडा लामडा कित्र आया अब गरुट के जिरो पॉइंट जिरो पाइंट जिरो पोर शेक्स तो इसको सॉल करना पड़ेगा अब यह माइन अच्छा है लामडा लगने होड़ा है यह आप यह माइनस नीचे लेकर आगए आ ली में लेके आगए उसको कर दिया विखेस्ट है जिस गां जो पॉइंट जी लो पॉइंट गरेश्ट और पॉइंट्व इन कर दोए इंटो ट्वेंटी लो पॉइंट ना इन तूफ एक पावर में ए यह यह विख कश पावर में इस टू जिरो पॉइंट नाइन तू पोर कितना आ गया तो पॉइंट फाइव वन नाइन तो यह तू पॉइंट फाइव वन नाइन आएगा कि इसको डिवाइड करना है तो इसको डिवाइड बाय सिरो प्लाइड जिरो प्लाइड नाइक जिरोपट जिरो मैंक जिरो पॉर इक्स्तो प्लाइड तो क्या प्लान्स तो हो तो्यन तो 11 ओढ कś तू next question next question the isotope of cobalt-57 decays by electron capture to iron 57 सबस्क्राइब है नहीं है आएनगों तो हमने ने बेखा था वह पे प्रोसेस ते इसमें एक न्यूक्लियस एक न्यूटरों को लेता है नेक्टर ग्यूंट है इस नॉटरों केप्चर इसन्ट है तो कोबल नूक्लिय ने ऐलेक्ट अब्ट तके के लिया किसमें आयन में तकी स्थम्सक्टार करेगा तका पता है अमीं नंबर वान से खों जाएगा और मंबर चेंज होगा तो तो आन्या इलेमेंट बना ऊसका हाफ लाइफ कितना है 272 डेस का ओके दा आयन 57 नुकलिस इस प्रोड्यूस इन एक्साइट स्टेट अब एक्साइट स्टेट में होना मतलब क्या जैसे आपको पता है एलेक्ट अटामिक स्ट्रक्चर में देखा था हमने की इलेक्ट्रॉन हायर और विट में आता है तो इलेक् यहां पर नुकलिस की अंदर की बात चल रही है तो नुकलिस के अंदर भी ऐसा हम बोलते है कि यह जो नुकलिस है यह एक्साइड़ स्टेट में है तो यह जब अपने ग्राउंट सेट में जाएगा तो क्या इमिट करेगा एनर्जी और कौन सा एनर्जी ग्यामा इस अप्राइशन सोर्स कोबाल 57 इस तू माइक्रो कूरी ना अभी इस इस इसंट आप पर दो माइक्रों स्टीविटी है हो मेनी कोबाल नूकलियाई दस दस विर्स कंटें तो उसमें कितने नूकलियाई है ऐसा पूचा है what will be the activity after one year एक साल के बाद इसी सेम्पल की एक्टिविटी कितनी होगी एक साब कुछा है तो एक काम करते हैं मैं डिरेटली इसको सॉल करने में लग जाता हूँ one by one I'll not write on any formula or something like that so one by one we will solve this पहला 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 पाइं दो मेन लाइफ और दिकेऌं स्टन्ट पाइंड मीन लाइफ मतलब तौ एंड लीके कॉंस्टन पहले तो तुमको डिके कॉंस्टन फाइंड अपड़ेगा ऑप्यून दिए कॉंस्टन अ हाफ लाइफ क्या था दिए दिए डिए था जिरो पॉइंट शिक्स नाइं ट्री बाइट था तो इस लांड़ा 0.693 by half-life और half-life दिया हुआ है 272 तो 0.693 upon 272 days तो यह वैल्यू आगए आपकी 2.95 into 10 days to minus 8 seconds दिन में करोगे तो 0.002547 0.002547 पर डे पर डे मतलब मैंने सेकेंट में नहीं किया अभी कर लें कर लोंगा फिर ना इफ यू कनवर्ट दिस इन्टो सेकेंड इसे करोगे डिवाइड वाइट इसको सेकेंड में गनवर्ट करते हो तो आता है 2.95 into 10 days to minus 8 2.95 into 10 days to minus 8 seconds हाँ पर सेकेंड अपर सेकेंड अपर्स एक्टिविटे कॉंसेंट तो वन अपॉन टाइम में आएगा वो बराबर है यह हो गया अभी क्या चाहिए मिलाइट वन मैं लैम्डा कर दो क्या तू सेवेंटे टू बाइज जिरो पॉइंट सिक्स नाइन त्री पैज दे में निकाल लो को तू सेवेंटे टू डिवाइड बाइब पंग दू इवाइड ब्वायट पॉइंट सिक्स नाइन त्री कितना होगया तू पनई ञाइंटी टू पॉइंट पॉइंट फोइंट चू नाइन गई कि और अगर आपका मीन लाइफ को हाफ लाइफ से कमा रहा है तो मतलब तुमने कुछ गड़बड की है कि की बड़ी क्लियर नहीं तो मीन लाइफ का मैं हाफ लाइफ ज्यादा ऐसा नहीं होता है इसको अगर तुम सेकेंड में कनवर्ट करोगे तो यह वैल्यों आ रही है 3.39 इंटुटेंट देश्टू सेवन सेकेंड यह आपका पार्ट अप्र प्रॉब्लम सॉल जाता कुछ नहीं जा पार्ट भी इप दा एक्टिविटी ऑफ रेडिशन सोर्स एक्टिविटी दिया है तो को पूचा है कि हाउ मैनी कोबाल कितना है कितना है तू माइक्रो टेम थे सुट टुटूरी को बेक्टिवल में पॉइंट सानट इच तू तो तो यह ढ़िया सब्सक्साना अगया तेटेंट इस इकलर टू न लामडा अट तो यह आ जाएगा एक्व अध्यगा इन लामडा और देखो क्या लिए भूला कि नाउ अभी यह तो लिए इसले दोन जाए है तो सेवरें पॉइंट्री स्कॉर एंड्री सब्सक्राइभ गोट सब्सक्राइब करके रखी है कि यह इन थे इस यह तुपॉइंट नाइन फाइल 10 देस्ट तो माइनस एट तो 7.4 को 2.9 वर डिवाइड कर दो 7.4 को 2.9 वर डिवाइड कर दो 2.50 तो 2.50 इंटो 10 देस्ट तो 12 इतना मिलना चाहिए है क्या आल सब्सक्राइब को आज अतर सी पार्ट पर वाट विल बीड़ अटिविटिटी आफ्टर वॉन इए वाट विल बी दिए अफ्टर वन टीएड आ करेंगे कि हमने कोश्चन कर लिया पर सो अलड़े इस टाइप का कुश्चन को यह मतलब यह नहीं इस टाइप का क्या गरेंगे मैंने बताया भी था आपको अरे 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 अगोट इस हैं कि तुम को याद है था और अगर तुम बोल रहे हो कि टाइम एक साल है मतलब टाइम और अगर टाइम कॉंस्टन है तो इस तो माइनस नामड़ाटी पूरा ही कॉंस्टन है तो जो आज है आज उसको इनिशनल मान लो एक साल के बाद जो उसको फाइनल मान लो तो आज क्या था तो यह नाव मैंने इसलिए वोर्ट ना दे बेसिकली यह लोग जानबुश्के करते हैं तुमको कंफ्यूज करने के लिए तुमने यहां पर क्या लिखा दीन मेड़ेटी वहां पर तुमको दीन मेड़ेटी और दीन नौर मेड़ेटी दो चाहिए अब तुम बोलोगे इनी किया करो ना इसके लिए मैं आद तो इसको इसको तूब दिया तो यह जो बॉल दोगा और मैं बहुंत Oh पिखले केस का सब्सक्राइब को अब बुलेंगे ऐसा कैसा लिख सकते वह तुम एक साल ताइम आज से इनिशनल गिन लो ताइम आज से एक साल बोला कि शुरू से एक साल बोला तो फिर आख से एक साल, आफर बन यर सम नव, तो नव को तुम यह मान लो, पुट वाल्यूस एंट सॉल, तो दिस इस द न बाई दी तू एक साल, अभी लैम्डा की वाल्यू बता है गया, येस, कितनी ती, कितनी ती, 3.15 x 10-2, अभी 15 में पैले बोला याद रखो, 10-27, पक्का, च्वार, अगर मैं, पॉइंट एट लिख लेता हूं, पॉइंट एट तो साथ में टेंदेस्टू पाइब करना पड़ेगा, अगरी, बराबर, 86,400 को मैं 0.864 00 लिख रहा हूं, मतलब टेंदेस्टू पाइब लिखना पड़ेगा, और मैं 0.864 00 का आखरी वाला चार निकाल देता होगे, तो 0.8 इंटेस्टू पाइब बनेगा, बनेगा, इंटू 365, 365 को 3.65 इंटेस्टू लिख सकते है क्या, येस, वो टेंदेस्टू पाइब और ये दो, साथ, 3.65 इंटू पॉइंटू पॉइंट एट, इंटू पॉइंट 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 को नहीं समझा, तो आत्म चिंतन करो, इसको तुमको फाइंट करने की कोई जर्वत ही नहीं, क्यों नहीं है, अभी तो किया था, सिर्व ना वो अभी तो किया तुमने, ये देखो ये, वो ही है, वो ही है, ऐसे बाक्ष्री में पोर है, इधर नाहीं है, क्या थी वैल्यू इसकी, वो लिखा है उदर, तो पोइंट यो फाइव ना थो फाइव नाइएं तो फॉन ना थो फाइव ना थे डियू फाइव थावन को यह, कि जिरो पॉंट टू क्या अंतर है क्या है तो था यह हो टेन का पावर है क्या कुछ नहीं है क्या है तेंदेश टू है ठीक माइक्रो क्यूरी तो अब यह जो कैल्कुएशन है यह एक्सपेक्ट कि दाट डियू विल डू दू दिस कर लेना मेरे पास जो आ रहे है एक्साट्ली करेक्ट है नथिंग इस रॉंग तुमने जो तुमने जो वैलिव यूज कि यह वह किसमें थे क्यूरी में थे गया तो हमारा जो आंसर आया था है यहां पर क्या था वन अपॉन टू पॉइंट वाइन नाइन यह किसमें होगा बैक्ट में करी देते कोई बात नहीं सफेवाज 4 बाते को आवीर कर दित 모든 Ig Shletais उन्हां ट्री नच एनकिसक Cirnaрем 19.399 backpan कि अचेर देडिउल ऋं टिदि आपizers even until 10 11 12 10 12 hätte क्यूरी में पर्लोड दिवाइट टूरी तेविए दिवाइट दिवाइट थी पोईंट यॉअभाइट देविए जेरो पाइट 107 two थो माइनस 10 तो चाहा है जै आंफर के दिया गाया यह उस्टो गडबड़ा है फिर्ट सेवन यह गड़ार गड़ाएगा हुआ बाम है इनिश्यल को को गपटी लिए हिंदी नहीं हमारे पास कहां से यूज़ करो कि अने और मुझे अक्तिविटी आफ्टरंटर मुझें कि अनीशह की नहीं हमारे पास इनिशन कर दिए तुम, कुछ नहीं हुए कि इनिशल एक्टिविटी पूरा क्वेशन पढ़ लुए एक बार यह दो था यह दो क्यूरी था आंसर प्यूरी में ना ऐसे पिर हो गया आंसर क्यूरी में है तो अब अरे यहां पर ज्यान दो यह सब सही है नफिंग इस रही है मैं क्या चाहिए इसके लिए चाहिए ताप में खोन चाहिए तो इदर है तुमने तो सिफ ए रेस्टु मारा टी किया ना इस टू मारा टी किया हम लोगों ने वो डी एन बाइड टी वो कहा है यह वो नहीं तो लिखना पड़ेगा क्या था वो नहीं क्यों में दिया हुआ है तो तुमको क्या दिया हुआ है तो यहां पर लिखेंगे क्या करेंगे क्या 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 क्यूं माइक क्यों ना तो थीक यह अब आभागा यह तू अपन तू पॉइंट फाइव रफ्ली रफली रफी रफली रफ लिख नि तो यह आ गया गलती यह हुई कि हमने यह वैल्यू टाली नहीं आख नहीं आख नहीं हुई तो गलती का हुई वह वैल्यू नहीं लिखा था आपने प्यूरी में बस नेक्स्ट कोश्चन यह अच्छा कोश्चन है और यू के एक्सपेक्स पॉश्चन और कमपेटिटिव एक्समेंज वेल असोर्स कंटेंज तो तुमने अगर देखा था तो तुमको हमेशा अलब यूरेंटिव दिखा तो जो ओरिजिनल सब्संस ता उसमें यूरेंटिव का सिर्टीव आईशोटोप था तो हमने निव्ट्रॉन बंबाड कर दिया उसके उपड़ निव्ट्रॉन कैप्चर हुआ फिर फिजन हुआ अब जो फिज़न फिज़न होने के बाद जैनान्स मर्सपी बनी ती उसके बार सेकेंड टाइम बंदा कर दिया कि और वो जो मॉडरेटेड इलेक्ट्रॉन था थर्मल न्यूट्रॉन था वो न्यूट्रॉन जब यूरेनियम 235 के साथ वापिस से इंट्राक्ट करता है कैप्चर होता है वहाँ पर तुमको वापिस सेम रियक्शन दिखाई थी फिजन रियक्शन वापिस जैनॉन माना और अब भी गया तो हो सकता है कि जनॉन का ही दूसरा इस बन जाए तो अब आसा हो सकता है मतलब एसा हो सकता कि मेरे पास एक सबस्टन्स है एक्जांपल कार्वन है तो नौट रिक्वायर्ड कि कारबन का सी ट्वेल ही होगा इड केंग यह कॉमबो ऑफ ची त्वेल सी था था तो इसके अंदर तो कारबन में अलग अलग आइसोटोप सोचते हैं मैं तो सोर्स कंटेंज टू स्पेसिस और फॉस्फरस नुक्लिया तू स्पेसिस अधर दो आइसोटोप इसके फॉस्फरस के एक है पी 32 15 उसका हाफ लाइब 14.3 days और दूसरा है पी 33 15 उसका हाफ लाइब 25.3 days right at time t equal to 0 initially 90% of the decades are from P 30 to 15 तो जितना भी डीके हो रहा है उसका 90% किस में से आ रहा है P 32 species में से आ रहा है how much time has to be elapsed for only 15% of the decades to be from P 30 to 15 मतलब शुरू में शुरू में 90% डीके कहां से आ रहा था P 32 से अब ऐसा आपको पूचा है कि कि कितने टाइम के बाद कि पंद्रा परसेंट आ चाहिए P 32 में से मतलब बचा हुआ बचा हुआ 85 का जाना चाहिए पी 33 से जिनको कोशन अभी भी नी समझ में आया मैं और एक बार समझा देता हूँ हमारे पास phosphorus material है उसमें phosphorus के सब्सक्राइब करेंगे तो वाट फिल बी और एप्रोच प्रोच कि एक काम करते है पहले पी 32 15 इसका half life निकाल लेते हैं कि आए इसका आफ लाइफ क्योंता है जिरो पॉइंट शिक्स नाइन ट्री वाइट है इसका अफ लाइफ दिया है तो डिके कॉंस्टन मिलेगा डिकी कॉंस्टन दिया है तो हाफ लाइफ मिलेगा कितना आएगा कितना आएगा कितना आएगा डिवाइड वाइट पॉइंट ट्री डे पर डे हो जाएगा फिर पर डे यह क्यों कर रहें बाद में देखते हैं 0.693 0.690 divided by how much 14.3 it now yeah 0.04846 0.04846 per day okay what about me 3350 a camera 2 0.693 upon the half to mother basically 25.3 0.693 25.3 25.3 divided कर लो यह जिरो पॉइंट सिक्स पाइंट रिकोट 25.3 से डिवाइट कर रो पॉइंट जिरो टू सेवन त्री नाइन गी डिरो पॉइंट 0273 नाइन पर डे अब इससे क्या हुआ इससे क्या मिलेगा पूछा किया यह अभी बूलना मत क्या पूछा है कितने टाइम के बाद ना टू से बढब डिके राए डिके वाट विल यू दू कि इसके बाद क्या करेंगे तो 90% इंफरमेशन इनिशन इंफरमेशन उसका क्या रोल है क्या काम रोसका पूछ तो काम करेगा न वह ते ऐसे दे दिया वाट इस दी इन बाए डीटी जल्दी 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 इस बड़ा पर डेविट ले लिया हमने तरह क्या पका पका यह ना यह पहले के लिए ऐसा दुसरे के लिए मिलेगा अब देखो ऐसा है वाट वाट वास डी dn by dt1 upon dn by dt2 रेशों क्या मिलने मारा है अरे शुरू में शुरू में स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में 90 परसेंट के कहां से मिल रहे हैं पहले स्पिसिस से मतलब यह रेशों बन जाएगा नो 90 बाइटेंग अगर 90 परसेंट डीके पॉसप्रास 32 से आ रहे हैं तो तेटीटीटी तो एक्तिविटी का रिशियो क्या बन गया अगा कितना हो गया नेज तुमन यहां ता क्लियर एं पक पक क्लियर और सुर्छर अब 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 वट क्याव अच्टी यहां अधिड फान कि अगर मैं यहां वन लिख रहा हूं यहां भी वन आएगा यहां भी वन आएगा और यहां पे भी वन आएगा अब आप बलोगे एंजरो वन की लिखा तो उसका इनिशियल नंबर अलग था इसके लिए उसका अलग था क्योंकि एक्टिविटी किस पर डिपेंड करता है इनिशियल नंबर पर इन्होंने क्या बोला नाइंटी परशन किस से आ रहा है पी था ज्यादा कॉंटिटी शुरू तुमने सीखना यह एक यह एक जाद है तो इसके रही है यह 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 दूण सेम नहीं है यह यह रखना तो अच्छा आएगा माइनस लेंबडा टू एड़िए माइन लेंडा तू रही है पर यह द्यूट यह दिन वन लिखा ना उदर यह सब्सिट्यूट कर दो कि को गी माइनस नेमडा 1 तो न डर 1 e raise to minus lambda 1 into 0 to 0 initial very good minus lambda 2 into 0 you canada nine minus minus plus e raise to 0 1 nature मिल गया लांदा वन अन यॉण अपाँ लांगाट थो एकल तो नाइन अपॉट नमर वन लॉर्ट देरें लिए टी बड़ाब मम क्या चाहिए था क्या था हम को क्या चाहिए था था ताइम कौन सा टाइम वर गुट रिंगटांड कि पाइनली दी एन बाइडी टी वन कितना होगा पंद्रा तो बचावा एटी पाइड पाइड है कि समझागे पक्राइड हो कि अभी मैं इससे जादा क्या समझाओं यह डी एन बाइड टी पहला सैंपल तो मैं ऐसा बोल रहा हूं हो गया लेकिन यह कौन था माइना माइनस अभी जीरो मत लिख दे ना यह तो फाइंड करना है तो फाइंड क्या कर रहे हो इक वर डू वर फ्रिफ्टीन वा यह टीन यह पाइड इसको अलग करो क्योंकि यह नाइन है और इसको उपर लेके जाओ सब्सक्राइब यह क्या है यह क्या है कितनी है इतनी है जिरो पॉइंट जिरो तू सेवन थी नाइन माइनस माइनस वट इस लैम्डा वन जिरो पॉइंट जिरो पॉर एट पॉर एट पॉर शिक्स इन्टू टी बरवर एकॉल तु थी वाए 17 बहुत चोटे एग्जामपल से इसमें वन्जाइन रहे अब यह कुछ ने वहाँ जाएगा 17 3 ऑन गया वंपिंट इदर आ गया वन अपन दो एपन कि कि माइनस अनने वाला मैनस है था नहीं के लिए ना फिजिक्स के लिए बहुत पेशन्स लगता है बट देफिनेटली फिजिक्स हेल्प्स यू अलॉट इन फ्यूचर तो कि यू बिकम प्रॉन तु अलॉट नॉंसेंस वह तुमको कुछ भी बोले फरक नहीं पड़ता है इस वाट है इस वाट है इस वह था इस तो जीरो पॉइंट जीरो आगे क्या था तु सम्थिंग तु सम्थिंग वांज जीरो सेवाट तो मतलब बैसिकली ईदेश तो जीरो पॉइंट एक वल तु फिटीवाट मतलब बैसिकली 0.02 नि नाचुर लॉग अव फिफ्ती ती है ना उतरहे वह तरह है उसकी में ना कैसे चलेगा तो टी इक्वल टू नाच्रल लॉग फिफ्टी वन डिवाइड़ दॉट नाच्रल लॉग फिफ्टी वन नाच्रल लॉग फिफ्टी वन का एलन उसको डिवाइड वाइड कर लेंगे 0.021 कितना गया 186.6 दिन इतना अंतर होना ही चाहिए है क्या है वेरी गुड तो महिनत बरवाद नहीं हुई तो दाट इस एंड विस चाप्टर